हेलो हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neha designs और मैं आपकी दोस्त Neha Alvi. आज के इस वीडियो में हम आपके लेके आए हैं, ये हमारा एक jump suit है, बड़ा jump suit है, पुराना रखा हुआ था, तो इससे हम एक सुंदर सी फ़्रॉक बनाएंगे। तो फ़्रॉक बनाने के लिए हमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ से इसको कट कर लेंगे, ये पलट लेते हैं इसको, तो इसको पहले कट करेंगे। देखिए ये जो हमने कट किया है, यहाँ से हमारी जो फ़्रॉक है उसका टॉप कट करेंगे। तो frock को, frock के टॉप को कट करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए बैक साइड इसमें ज़िप लगी हुई है, तो जो ज़िप वाला पार्ट है इसको हम बैक साइड पे यूज़ कर लेंगे। इसको मैं नीचे कर, जैसे कि मैं अगर कटिंग करूँ तो ये चैन हमारी जो ज़िप का लॉक है ये ऊपर ना रह जाए, नहीं तो फिर बाद में प्रॉब्लम होगी डालने में। तो इसको मैं यहाँ से मार्क करूँगी और इसकी टॉप की कटिंग शुरू करते हैं। इसको हम बैक साइड से पलट लेंगे। तो टॉप की हम लेंथ यहाँ से रखेंगे नाइन इंच, तो नाइन इंच पर इसको मार्क करेंगे। और यहाँ से आर्म तीरे का मार्क हम लेंगे फाइव पॉइंट टू इंच। देखिए फाइव इंच पर, फाइव पॉइंट टू इंच पर हमारा तीरे का मार्क होगा। ये कपड़ा थोड़ा वैसा इस पर हमारी जो मार्किंग है थोड़ी मार्किंग करने में प्रॉब्लम हो रही है। और देखिए यहाँ से आर्म सोल का मार्क फोर इंच पर लेंगे और लेंथ हमारी नाइन इंच है। और इसके बाद चेस्ट का जो हमारा मार्क होगा वो हम यहाँ से लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच पर। और कमर का हम यहाँ से मार्क लेंगे सिक्स इंच पर। अब ये जो मार्किंग की है इसी पे हम कटिंग करेंगे।
देखिए ये हमारा जो जैक टॉप है frock का, उसकी हमारी कटिंग हो गई है। इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा बैक वाला पार्ट है उसको तो हम अभी हटा देते हैं क्योंकि बैक वाला पार्ट हमारा अटैच है लाइनिंग के साथ। तो फ्रंट वाला पार्ट लेंगे, ये हमारा अलग हो गया है। तो यहाँ से हम पहले इसका नेक कट करेंगे। तो नेक कट करने के लिए यहाँ से हम इसका मेजरमेंट लेंगे 2.5 इंच पर और लेंथ हम यहाँ से रखेंगे इसकी 3.2 इंच और इसको कट कर देंगे। लाइनिंग भी हम कट कर लेंगे सेम तरीके से। तो देखिए ये वाला जो हमारा पार्ट है इसकी हमारी कटिंग है। इसके बाद इसको तो अभी हम रख देते हैं, हमारे जो टॉप है उसकी कटिंग हो गई है और नीचे की लेयर कट करेंगे। टॉप की कटिंग करने के बाद देखिए नीचे की हमारे जो मोहरी है, ये प्लाजो सा है, इसको हम लेंगे और इसकी बेल्ट कट करेंगे। इसको कट करने के बाद हमें क्या करना है, देखिए ये वाला जो है हमारा, ये हमारी लाइनिंग है, इसको हम निकाल देंगे। और निकालने के बाद हम इसको पलट लेंगे एक बार। एक साथ हमने एक मोहरी को फोल्ड किया, पहले एक मोहरी हम कट करेंगे लेयर के लिए, हमारी कट करेंगे यहाँ से। तो इस तरीके से हमने ले-, दो लेयर हमारी कट हुई है और सेम तरीके से ये वाली मोहरी भी हम कट करेंगे। देखिए हमारी चार लेयर कट हुई है, इसके लेंथ है हमारी, बताते हैं अभी आपको, लेंथ है थर्टी थ्री इंच और विड्थ है हमारी इसकी टेन इंच और सेम मेजरमेंट की हमारी चारों लेयर है ये। तो अभी इसको एक साइड पर रख देते हैं। देखिए ये वाला हमारा जो फ्रंट पार्ट है अभी इसको भी एक साइड पर हम रखते हैं। तो पहले लेंगे हम अपना बैक वाला पार्ट। तो बैक वाले पार्ट का हमें नेक कट करना है, तो इसको हम करेंगे फोल्ड। देखिए यहाँ से हम इसको यहाँ से हम इसको मार्क करेंगे टू पॉइंट फाइव इंच पर और नेक यहाँ से हमारे नेक की विड्थ है वन पॉइंट फाइव इंच, तो इसको हम कट करते हैं। नेक कट करने के बाद हमें क्या करना है, देखिए एक सिंपल तरीका हमारा यह है कि हम यहाँ पर पाइपिंग करें, लेकिन ये जो हमारा फैब्रिक है इसका हमारा और फैब्रिक हमारे पास बचा हुआ नहीं है और अगर हम अलग से फैब्रिक यूज़ करेंगे तो वह इस पर अच्छा नहीं लगेगा। तो हम इसमें क्या करेंगे, देखिए यहाँ से जो हमारा नेक है इसको हम पहले ये फोल्ड करेंगे और जो हमारी लाइनिंग है इसको फोल्ड करेंगे और इन दोनों को दूसरे के ऊपर रखते हुए दोनों साइड से हम इसको फोल्ड करते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। हम आपको सिलाई लगाकर बताते हैं कैसे हमें तैयार करना है ये पार्ट। देखिए पहले हमने अंदर की तरफ थोड़ी सी लाइनिंग फोल्ड की और उसके बाद जो हमारा ऊपर का जो फैब्रिक है हम इसको फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर रखेंगे और अब यहाँ पर लगाएंगे हम सिलाई। देखिए यहाँ से हमने क्या किया, जो हमारी चैन थी उसको भी हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है और अब सेम तरीके से हम इस साइड से भी हमें जो नेक है उसको फोल्ड करेंगे। देखिए बैक वाला पार्ट हमारा इस तरीके से बनेगा और जो हमारे आर्म सोल हैं उनको भी हम ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे। देखिए आर्म सोल को हम इस तरीके से लेंगे, इसको हम ये हमारा रखा है, इसको हम दोनों पार्ट उठाएंगे और इसको हम इस तरीके से पलट लेंगे और अब यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। और सेम तरीके से ये वाला आर्म सोल भी हम तैयार करेंगे।
देखिए हमारा जो बैक वाला पार्ट है हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम लेंगे फ्रंट वाला पार्ट, इसको साइड पर रख दें। फ्रंट वाला पार्ट लेंगे तो नीचे की हमारी लाइनिंग है, इसके ऊपर हम रखेंगे अपना फैब्रिक और अपने जो इसको है इसके ऊपर चिपका देंगे। इसके साथ अटैच करने के बाद यहाँ से हम इसको कट करेंगे। इसको अटैच करने के बाद हम क्या करेंगे, देखिए हम लेंगे अपना बैक वाला पार्ट लेंगे। देखिए अपना इसको अटैच करने के बाद हम अपना बैक वाला पार्ट लेंगे और देखिए इसको हम डालेंगे इसके अंदर, हम शोल्डर के अंदर डालेंगे और शोल्डर मिला लेंगे। और अब यहाँ से शोल्डर को अच्छे से, और जिस तरीके से हमने ये वाला शोल्डर सिया है सेम तरीके से इस साइड भी हम इसको डालेंगे। और दोनों शोल्डर सिलने के बाद इसको अब हम पलट लेंगे। देखिए इसको पलटने के बाद अब क्या करना है, अपने आर्म्स होल लेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने आर्म्स होल सिलाई लगा ली है और सेम तरीके से हमारा जो नेक है यहाँ पे भी हमने एक पैर गैप में सिलाई लगा ली है। इसको अब हम पलटेंगे। और अपनी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे।
देखिए यहाँ तक हमारी जो जैकेट है और जो हमारा टॉप है वो बनकर तैयार है। इसके बाद हम क्या करेंगे, नीचे की लेयर तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने जो जॉर्जेट की लेयर कट की थी जो हमारी मोहरी में से बची थी, तो हम वो लेंगे। हमने चार लेयर कट की थी, तो दो लेयर को हम एक साथ जोड़ लेंगे। तो इस तरीके से हमने एक साइड दोनों लेयर को जॉइंट लगा लिया है। अब हमें क्या करना है, इस लेयर को हम नीचे से करेंगे फोल्ड। देखिए नीचे से हमने इसको फोल्ड कर दिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ से ऊपर की तरफ से इस पर कच्ची सिलाई लगाएंगे। देखिए जो हमारी लेयर है इसमें हमने कच्ची सिलाई ऊपर लगा ली है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से हम धागा खींचेंगे और इसको जो हमारा टॉप है इसके इक्वल करेंगे। देखिए इस तरीके से हमारी जो लेयर है बनकर तैयार होगी। और इसके बाद सेम तरीके से हमने जो दूसरा लेयर कट की थी वो भी हमने तैयार कर ली है। सेम तरीके से हमने तैयार की है। तो ये हमारी दो लेयर हैं और सेम मेज़रमेंट है, लेंथ भी हमारी इक्वल है दोनों की। अब इन दोनों लेयर को हम इसके साथ अटैच करेंगे। तो इसको हमें क्या करना है, सबसे पहले हम ये लेयर इसके अंदर डालेंगे और अब यहाँ से इन दोनों लेयर को देखिए, दो लेयर हमने उठाई, पलट लेंगे इसको और अब इनको एक साथ सिल देंगे।
दोस्तों देखिए हमारी जो frock है बनकर तैयार। देखिए हमने अपनी पुरानी dress में से एक छोटी सी और सुंदर सी एक party wear dress बनाकर तैयार की है। ये dress हमने बनाई है डेढ़ से दो साल की बच्ची के लिए। तो आज की हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि आप हमारी आने वाली किसी भी नई वीडियो को मिस ना कर सकें। फिर मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।